पूर्ण परमात्मा पाप करमगंड को भी काच चटता है अभी तस जिस्थी संत्वा महापुरुष से मिले उन्होंने यही बताया कि पाप करमगंड होगने से ही समाथ होगा वो प्रभु कौन है जो पाप करम को काच देता है वो काल के बंधन से छुड़वा देता है उसका क्या नाम है फूजा की विधी क्या है किरप्या अवश्य तुनिये जगत गुरु सत्व दर्शी संत रामपार की महराज के अम्रिंद वजन कर देता है झाल झाल अब यहां कुछ इनानवाद करताओं ने बात बिगाड़ रखी है अब यह तीन चार सिद करने हैं उनके लिए आपको यही सिव पराण लेकि इसमें अनवाद सहित यह उस संस्कर्त भी साथ है यह है सिव महापराण यह सिव महापराण हिंदी टीका सहित इसके यह कहां के इस परकासित है यह है सिरी सिव महापराण यह है विदा वारिजी पंडित जवाला परसाद जी मिसर करित हिंदी टीका सहित परकासक को भी है खेमराज सिरी करसंदास परकासन बंबई इसके विद्वेश्वर सहिता के अंदर एक परकरन आता है विद्वेश्वर सहिता में एक परकरन आता है कि एक समय बगवान विष्णू लक्समी सहीत सेस नाग पर बैठे थे और उसके आस पास बहुत से उनके नौकर सेवक बैठे थे बिरमाजी वहाँ पहुँच गए और वहाँ जाकर के सेस सिया पर लेटे हुए बगवान विष्णू से बिरमाजी ने कहा कि अरे अबिमानी तू अपने पिता को देखकर खड़ा हो के सथकार नहीं करता खड़ा हो मैं तेरा बाप आया हूँ मैं तेरा पिता आया हूँ विशनू जी कहते हैं अरे तू मैं तेरा बाप हूँ तो ढीट हो गया है अपने पता के सामने ऐसे उल्ड सुड बोलजाई केहने का भाओ यह है जैसे दूसरी तीस्री कक्स के बालक लड़ा गरें ओक है मैं तो मैं तेरा बाप फिर मुकम मुका लड़ाई कर देते ऐसे इनका युद्षुरू हो गया उसके बीच में भगवान इसकाल ने एक अपनी सक्ति से बीच में सतंब चमकी लास तेजों में सतंब खड़ा कर दिया ये दोनों लड़ाई बूल करके उसके एंड को देखने लगे फिर महां उपर को चलागा विष्णू नीचे को विष्णू ने आकर के सत्चाई बता दी कि मैंने नहीं इसका कोई और चोर नहीं पाया ब्रमान जूठ बॉल दी कि मैं इसका अंड देखाया हूं उपर का सिरा देखाया हूं तब ये काल वहाँ पर घट होता है और ये क्या कहता है ये देखिएगा नंदी के स्वर बोले इस परकार बगवान ने उन नमर हुए बिर्मा और विश्णू पर अनुगहा करके उनके युद में जो परस पर उनकी सेना मारी गई थी उस सब को अपनी सक्ती से जीविद किया जिवा कर उठाया अबुकाल क्या कहता है कि मेरे सकल और निसकल बेद से दो सुरूप हैं परन्तू और इस वर नहीं है कारण इन में दो रूप नहीं हो सकते कि पहला सतम रूप और पीछे मूर्ती मान रूप धरन किया इसम बरहम रूप निसकल है और इसवर रूप सगुरूण है मेरे ये दोनों रूप सिद हैं दूसरे किसी के नहीं हो सकते इस कारण तुम दोनों ने जो दूसरों को अथवा दूसरों को इस वर तवकी प्राप्ति नहीं हो सकती, तुम ने जो अज्यानता से अपने को ईस माना है, यह बड़ा अदभुत किया है, इसके दूर करने को ही मैं रन सत्थान में आया हूँ, अब तुम अपना अभिमान टाकर मुझ इस वर में अपनी बुधी लगाओ मेरे प्रभाव प्रसाद से लोक में सब आज़ परकास करते हैं इसे क्या सिद्ध क्या कह रहे हैं ये काल भगवान कि तुम ने बिरमा और विश्णू को कह रहे हैं कि तुम ने अपने आपको भगवान मान लिया तुम भगवान नहीं हो तुम ने अग्यानता से अपने आपको परभू मान लिया तुम परभू नहीं हो तुम इस नहीं हो मालिक नहीं हो आगे फिर क्या बताते हैं ये काल क्या कहता है देखिएगा अपरस्थारा पर कहता है कि हे पुत्रो जर्मा और विश्णो को हे पुत्रो यह कर्ट आपने जो सथी थी और उत्पत्ती का जो तुम्हें जौब मिला है यह पुत्रो यह कर्ट आपने तब से प्राप किया है जो की सिरिष्टी की उत्पत्ती और पालन कहाता है सो मैंने परसन होकर तुम्हें तुम्हें दिया है ये देखना इसी परकार बिर्मा भी सुनों को तो कहते हैं कि हे पूतरो यह कर्टे आपने तब से प्राप्त किये हैं जो की सिरिष्टी और उत्पत्ती और पालन काते हैं सो मैंने परसन होकर तुम्हें दिये हैं इसी परकार दूसरे दो कर्ट रूदर और महिज को परदान किये हैं परन्तु अनुग्र कर्ट कोई भी पाने के को समरत नहीं है पुनात्माओ समझदार को संकेत ही बहुत होता है इससे कलियर हो गया कि इसने सपस कर दिया कि बिर्मा विशनू शीव रूदर और सीव इन से न्यारा है वक्ता वो भगवान अपने आपको भगवान कहता है काल ऐसे ही भरमित करके इनको गुमरह कर रहा है आपने देखा कि बिर्मा ने अपने आपको कैसे बिर्मा वान वानिया कि मैं तेरा उत्पत्ती करता हूँ ब्रमा कहता है कि मैं मेरे से विष्णू तेरी उत्पत्य हुई है क्योंकि ब्रमा पुराण में ऐसा ही लिखा है और विष्णू कहता है कि मेरे से तेरी उत्पत्य हुई है क्योंकि विष्णू पुराण में ऐसा ही लिखा है और सीव पुराण में शिवजी से बिर्मा और रुदर्ग और विष्णो की उत्पत्टी लिखी है अब क्या रहा है कि जैसे बिर्मा जी कमल के फूल पर पाए और वो कमल विष्णो की नाभी से बाहर आया तो यह सोच अब जैसे पिर उन समाधी लगाई उन रिशियों ने तो मैं उन्होंने किसी ने तो बिर्मा रूप में काल के दरसल प्रा हुए किसी ने सिव रूप में किसी ने विष्णो रूप में तो वो जाकर के इनको कहते हैं कि यह बगवान आप ही पुर्मात्मा हो और आपकी नाभी से बिर्मा उत्पन हुआ तो बिर्मा विष्णू फूल गया उद्र बिर्मा को जाकर कहते हैं कि आप ही मालिक हो आप ही विष्णू और सिव के उत्पत्ती करता हो तो वहां विष्णू बिर्मा जी खुस होगे कि मैं ही इनका उत्पत्ती करता हूँ पर इन बेरा का हैं का इंको नी तो ऐसे इनकी लड़ाई होगी इन्होंने उन औरों के कहने से ये मान लिया कि सच्मोच ये मेरे से उत्पन हुए होगे विसनों उत्पन हुआ होगा और विसनोंने ये मान लिया कि बिरमा मेरे से उत्पन हुआ होगा सब ही कह रहे है तो काल ऐसे हमें उलज पुलज कर रहा है और जबकि परमात्मा ने ये तत्वग्यान जबकि परमात्मा कवीर परमेश्वर ने यही तत्वग्यान अपने अमरत वानी में छस्सो वरस पहले लिपिबंद करवा दिया था जो आज इनी सभी सद्गरंतों में फरमानी थै इसमें क्या है ये सिद्ध हो गया कि बिर्महा, विशनू और सीव बगवान नहीं है ये शम्रक नहीं है और ये भी सिद्ध हो गया कि इनके उत्पत्ति करता, इनके माता-पिता, दुर्गा और काल है ये भी सिद्ध हो गया कि रजगुन बिर्मा है सद्गुन विसनु है तमगुन शिवकी है अब आपने सिवपरान में देखा कि इस दुर्गा को अब बिर्मा ने कबीर परमातमा से सिर्ष्टी रतना सुनी थी परमातमा आये थे चारों योगों माते हैं सबसे पहले बिर्मा से मिले थे सबसे पहले बिर्मा जी से मिले थे और बिर्मा को ये सारी शिर्ष्टी रतना सुनाई थी फिर विशनु को मिले फिर संकर को मिले उनको भी ग्यान बताया था एक बार तो उन्होंने रूची कर सुना लेकिन बाद में काल प्रेरना से उन्होंने प्रभू की बात को नहीं सुईका रहा तो बिर्मान ने वो कभीर पनमेस्वर से सुना हुआ कुस ग्यान और कुछ अपने अनुभाव का जैसी उसकी बुधी ने काम किया उस ग्यान से पुराणों की रतना की पुराण वैसे एक ग्यान है इसमें वक्ताओं ने फिर जो जिसने सुना जैसे बिर्मान ने तो सब को बताया अपने अवन सजों को फिर जिसने रिसी ने आगे किसी को बताया सुना सुनाया गयान वो आगे उसी के नाम से पुरान सास्तर बन गया अलग अलग नाम रखे गए अब जो विशनू का उपासक था उसने विशनू रूप में भगवान के दर्सन हुए तो उसने विशनु पुरान को ही विशनु के उपर ही सारा मंड दिया लेकिन फिर भी सचाई को नहीं छुपा सके क्योंकि विशनु जी और काल भगवान जो विशनु कहा गया है उसके ज्रीतर में बहुत अंत्र है तो इसमें एक तो परकिर्टी सब्दा है कि उस देवी को दुर्गा को परकिर्टी कहते है और उस काल भगवान ने यारी सदाशिवन अपने सरीर से एक इस्तरी उत्पन की ये सुदंद का था ये कबीर साहिब के सुने हुए ग्यान को गुमोड गुमाड का है अब उसको उल्टा सुल्टा करके और इसने कहने की चेश्टा की और ये सपस्टवा जैसा आपको सुबह बता था कि परमात्मा ने इस काल के सरीर से दुर्गा को निकाला था और वही अस्तंगी कहलाती है वो आठ हो जैवाली है और परकरती भी उसी का नाम है अब देखिएगा ये गीता जहाए स्रीमत वगुत गीता जहाए साथ में ये सलोक चार और पांस का अनवाद है पर्थवी जल अगनी वायू आकास मन बुथी और इंकार भी इसी परकार ये आठ परकार से विभाज़त मेरी परकरती है ये है आठ परकार से भेदों वाली तो पराए परा अरथात मेरी जल परकरती है और हे माभाव इस से दूसरी को जिस से संपुन जगत दारन किया जाता है मेरी जीव रूपा प्रा अर्था चेतन परकर्ती चान तो परकर्ती होगी एक तो जड़ परकर्ती है क्योंकि हमारे स्रीर में की परकर्ती पनिफी है और दूसरी परकर्ती ये दुर्गा है इसके लिए आप पढ़िएगा चौदमा अज्धै इसमें पर्थम स्लोक में कहा कि ग्यानों मैं भी अति उत्तम उस परम ग्यान को मैं फिर कहूंगा जिसको जानकर सब मुनीजनी संसार से मुक्त होकर परम सिध्धी को प्राप्ट हो गई अब देखना इस ग्यान को आस्रे करके अर्था धारन करके मेरे सरूप को प्राप्ट हुए प्रुस शिर्ष्टी के आधी में उत्पन नहीं होते और प्रले काल में भी व्याकुल नहीं होते क्या बताता है अब क्या ग्यान है वो के तीसरे सलोक में चोग में जाये के और मैं उस योणी में चेतन समुदाइक गरब को सथापन करता हूँ उस जड़ चेतन के सेयोग से सब प्राणियों की उत्पत्ती होती है भूतों की यानि प्राणियों की उत्पत्ती होती है अब ये चार नंबर सलोक देखो ये चैर नमबर स्लोक यहां आ जाता है है अरजुन नाना प्रकार की सब योनियों में जितनी मूर्था स्री धारी प्रानी उत्पन होते हैं प्रकरती प्रकरती उनकी गरवधान करने वाली माता है और मैं वीज को सथापन करने वाला पिता हूँ पांच में सफच्च किया है कि हेर्जुन, सत्गुन, रजगुन और तंगुन ये परकर्टी से उत्पन तीनों गुन अविनासी जीवात्मा को संसार में बांगते है अब सफच्च हो गया कि परकर्टी दुरगा है और परकर्टी दो है एक जड़ एक चेतन है ये चेतन परकर्टी से लिखा है कि ये परकर्टी से उत्पन तेनो गुन रजगुन बर्मा सद्कुन विस्नु तंगुन सिर्जी इसाविनासी जीवा आत्मा को यहीं फसा कर रखते हैं कर्मों के बंदन में बांदे रहते ये भी सिद्ध हो गया कि दुर्गा इस काल की गीता गयान दाता ब्रहम की पतनी है और ये इनका बिर्मा विस्नु में इसका पिता है दुर्गा इनकी मा है अप इन आत्मा सभी सद्गरंद परमानित कर रहे हैं जो परमात्मा ने छश्ट साल पहले कहा था जो परमात्मा ने छश्ट सो वरस पहले ग्यान बताया था और इन अग्यानी संतों ने रिसियों ने उस ग्यान को रिजेक्ट कर दिया था ये कह करके कि कबीर ऐस सिक्सित है इसको सद्गरंदों का ग्यान हो ही नहीं सकता क्योंकि ये संसकर्द को नहीं जानता उसमें हम एसिक्सित थे हमारे पुरूज एसिक्सित थे और ये बात उन अग्यानियों की जो है के कबीर साहब ग्यान वेदों और सद्गरंथों पुरानों को और गीताजी को नहीं जानते या श्रेचटगी या पक्ती जचचगी के ये तो बात सही है कि कबीर साहब ऐसिक्सित है ये वेदों और गीता और पुरानों को नहीं जानते और पुर्नियातमाओ वेद खुद कहते हैं कि विदों और एविदों के विसे में तो तब दर्शी शंत बताएगा केवल अक्सर ग्यान प्रापत कर लेने से वो विदों नहीं होता एक वासा विसे जान लेने से वो विदों या महर इसी नहीं बन सकता क्योंकि भासा का काम तो अपने विचारों को दूसरे तक पहुंचाना है वो कोई भी लेंग्वेश हो थे, सिंपल लेंग्वेश हो अपनी अक्सेत्रिय भासा हो, लेकिन ग्यान वही हो अब जो कथाएं जो पुराणों मस्री, मद, भागवत, सुधा सागर में जो कथाएं थी उन्ही कथाओं को सुनके सांगिया ने सांग बना दिये थे और वो एक कथा जिसी वासा में अपने लोकल लेंग्वेश में और खोसुंदर तरह समझा दिये शिरी कर्शन और सुधामा की कहानी खूब अजन बना बना कर सांग बना कर शिरी कर्शन की लिलाच तरह समझा दिये तो भासा से का इतना काम है कि जिस भी लेंग्वेश में जो समझ सकता है उसको उसी में समझाने से ग्रेंड कर लेगा तो प्रमात्मा ने ऐसी language बो लिए कि आने वाड़े समय में इस भासा को सभी समझ जाएंगे तो वही ग्यान जो स्वंस्कर्द भासा में था वही प्रमात्मा की local language में simple language में साधान भासा में जिसको जन साधान समझ सकता है अज उसमें वह योका तो मिल रहा है तो पुन्यात्मा हमारे साथ बहुत दोखा हो रहा है और ये अज्यानी संत गुरू अब भी बाज नहीं आ रहे और ये आएंगे भी नहीं क्योंकि इनको तो स्वार्थ हो गया इनको तो लव मू लाग रहा है कैसे कि अच्छी जिनके पास टडावा हो है कुछ तो इनकी दो दो तिन तिन पी डीचाली जो पहले संत आसरम बना गई भी इनकी वैसे ही वो पुली आत्माएं एक परमपरागत वह जाने लगी कि महम तो वहीं जाते हैं हमारे दादा पर दादा जाते थी अब वरतमान जो वहाँ पर बंदक बैठता है महनत या कोई संत बनता है वो उनके खून पसीने की कमाई को मस्ती में बरबाद करता है अब इसका समादान तो जन साधारन को समझा कर ही किया जा सकता है जब हम स्वंप इस सौदे को पर्खने लगेंगे लाल और लालड़ी को पैसानेंगे तभी हम उसके दूर हट सकेंगे वैसे नहीं इसलिए इसलिए इदास आपको सदगरंथों को दिखा करके ये परमानित करता है आपको लाल और लालड़ी की परख करने के योग बनाता है ताकि आप उस लालडी को फैंक करके कौड़ी को फैंक करके सत्वगती रूपिलाल को ग्रहन करें एक नगर में दो सौदागर भाही रहते थे उन में से छोटे की मर्तुब हो जाती है उसके दो पूतर थे उनकी माने जो विद्वा होगी थी एक दिन अपने पूतरों से कहा के बेटा तुम अभी बच्चे हो एक चौदा पंदरा वरस का था दूसरा सोला सत्रा वरस की आयू का लगवग था कि तुम अब अभी आप बालक हो और विजनस बपार को नहीं कर पाओगे आप अपने ताओ जी के साथ लगके ताओ जी कहते हैं पिता के बड़े भाई को या अपनी तेसी बासा मारियाना की लेंगवेज में बड़ा अंकल अंग्रेजी में बोल देते हैं कुछ आज कर इंगलेसर को चिंदी मिलकर भी बासा बनती जा रही है उसी में बड़ा अंकल कह दो तो कहने का भाओ ये है कि उस माने कहा कि बेटा तुम अपने ताउजी के साथ मिलकर के इसे दारी में अपना बेपार कर लो बेवसाय करो ये मेरे पास पैसे तो है नहीं पूतर तेरे पता के समय के रखे हुए कुछ लाल है बुडिया ने वो पोटडी जो बांध रखी थी गठडी लाल वो बच्चों को दे दिये और कहा अपने ताउजी से कह दो कि ये लाल ले ले और कहीं इनको गिरवी रख ले माँ के दोरा दिये गए उन लालों को की पोटडी को गठडी को लेकर चले गए ताउजी से प्रार्थना की ताउजी मेरी माता ने ऐसे ऐसे कहा है हमारे पास पैसे नहीं है मेरी माँ के पास मेरे पिता के समय के रखे हुए ये लाल है इनको आप ले ली जी और इन से पैसे लेकर के हमारा पार्टनर शिप कर ली जी अब उताओ जिनवा गठड़ी खोली खोल के गठड़ी देखका उन लालों को वापिस बांद दी उनके समक्स और कहा बेटा इनको तो अपनी माँ को दे आओ कहीं बहुत कीमती है ये इनको समाल के रखे आप मेरे साथ पार्टनर सिप कर लो मेरा उधार में बहुत उधार चलती है वहां से उधार ले आवांगे और वापिस आकर के इन लालों को परियोग कर लेंगे तोनों बच्चे परसंद हुए यही बात जाकर के माँ से कहा मा ने वो माताजी ने वो सारे उठा कर बोटली समाल कर रख दी दोनों बच्चों को लेकर कि वो उनका ताउजी दूसरे सहरों में गया वहां उनके हाथों से सारा व्यपार करवाया एक व्यपारी से पचास हजार रुपे का सामान मोल लिया उधार लिया और जहां वो धर्मसाला में रुके हुए थे वहां आकर के उसने उन बच्चों से कहा बेटा ये ले जाओ ये लाल है और अपन उस सेट को दे कर आओ जिससे हम पचास हजार रुपे का समान उधार लाए है और उनको कहना कि ये लाल आप रखलो हम वापे साकर कि आपके पचास हजार रुपे दे देंगे और लाल अपना छुड़वा लेगे अब दोनों भाई उस लाल को ताओ के दोरा दिये हुए लाल को लेकर कि वहाँ पहुंचे उस सेट के पास जिससे पचास हजार रुपे का सामान खरीदा था उससे कहा शेट जी मेरे ताओ जी ने ये लाल दिया है इसको आप रख लीजी गिर्वी रख लो रहन रख लो और आपका जो पचास हजार का सामान हम लेगे है हम वापेस आएंगे आपके पचास हजार रुपे दे देंगे अपना लाल ले लेंगे अब उस सेट ने एक विक्ती बलाया जो पार्खी होता है जो लालों की परक्ष करता है जोहरी बोलते हैं उसको जोहरी उसे दिखा की भी देखना ये लाल ख़ड़ा है या खोटा जोहरी ने उसको चेक करके बता कि ये लाल नहीं है सेथी ये तो लालडी है या तर सो रुपीय की भी को नी और लाल तो नो लाफ रुपे का होता है उस समय की कीमत अब तो नो करोड का कह सकते हैं तो सेथ ने वो लालडी जो थी वो बाहर मारी फैंक का गली में दुकान से और उन बच्चों को खरी खोटी सुनाई कि तुम्हारे ताउजी ऐसे तो नहीं थे अब उसकी नीतमा खोटा गया मेरे ते लालडी देवा है लाल तो नो लाक का होता है या लालडी है दो सो की भी को जाए तो उन बच्चों ने बड़ा मैसूस हुआ उस लालडी को उठा कर वो देखें जानते हैं वो आगे वहां करके कहा ताउजी वो सेथ बड़ा बंतमीद है उसने हमारे सामने आपकी बेज़ती की है आपको बेएमान कहा है और कहा एक पता नहीं कौन विक्टी बलाया था वो कहने लगा ये तो लाल नहीं है लालडी है तब सेथ जी कहने लगा बेटा दिखाना रहे तो उनका ताउजी बला बेटा ये तो सचमुज लालडी है ये लाल नहीं है सेट सी गलत नहीं कह रहे और जो विक्ती आया था वो जहुरी था भाई वो जहुरी परक्ष करता है रह वेटा ये इदर रखा था लाल ये लाल ले जा और ये है लाल वेटा मेरे से धोके से दे दी गी ये लालडी देखि इन में कितना अंतर है हो हो बहुत फरक है ना वाई तो उन बच्चों के हर्दे में लाल और लालडी की वो परकराना चाता था और ये ठोकर लगी उनको ऐसा कुस जटका लगया तो और जान से देख़्या उन्होंने शिगर परक कर ली के बहुत अंतर कहा ले अब जाओ ये कहो के मेरे ताओ जी को धोका लगया था दोके से लालडी दी गई ये देखो लाल ले सेट की तो उन दोनों ने जाकर के उस सेट से कहा सारी कथा सुनाई तो सेट ने फिर वो जोरी बलाया उस बिजनिसमेनन जOhinement आते ही उस लाल को परक के कहा कि हाँ ये ओके है ये सही लाल है अब वो सेट कहता है कि देख थर्मात थे मां के होते है यसाव से लाल है बच्चों को कहता है देख ये है वो लाल कहने का भाओ ये है कुन बच्चा का यू ऐसा जटका लगा उन्हें लाल और लाल लड़ी की पैचान होगी वो अपने सव देश लोटाए सव नगर में आकर के अपने वो ताओ जी के लगा बेटा अब अपनी मां से वो लाल ले आओ उदहर गणी होगी उन लालों को किसी को दे करके पैसे ले लेंगे उदहर रख देंगे अपने फेर छुटवा लेंगे दोन्नों भाई बागे गए जाते ही कहा मा माताजी ने कहा आगे बेटा तुम हाँ कहा आगे आजो खाना खाओ हक नहीं खाना पीछे खाएंगे पहले हमें वो लाल दे ताओ जीब बहुत करजा हो गया है उदहर बहुत सामान ले आए है और वो लाल दे उनको गिर्वी रखकर हम कुछ पैसा लेंगे आगे अपना ब्युपार करेंगे माने कहा बेटा ले जाए अगिध्डी नो की नो दर रखकी संवाड करें अब उन बच्चों ने सोचा कि देखते हैं लाल है का लाल दी उन उन बच्चों न जब खूल कर देखे हैं उनमे लाल नहीं था वो सब लाल दी थी उन बच्चों ने वही पटक दीवा पोटडी मा के गोड्याम है और कहने लगे माता जी आप तो बहुत बोली हो आपको पता नहीं ये तो लाल कोनी लालडी है उनकी मा बोली बेटा बाई मन तो मालूम नहीं तुरे पता के समय के रखे थे मन नसोचा लाल हो गे दुन्नों बच्चे ताउजी के पास गए और ताउजी से कहा ताउजी मेरी मा हनवा बिलकुल साधी बोली है उसको पता नहीं ताउजी वह लाल नहीं थो लाल लडी थी ताउजी कहता बेटा ये उस दिन भी लाल लडी थी जब तुम लेकर आए मुझे मालूम था यदि मैं ये कह देता ये लालम नहीं है लाल लडी है तिरी माँ भी नो कह वह हो अग्मारे साथ दोखा कर दिया ताउजी तिरे ताउजी नहीं मेरा पती मर गैब तो मारे लालों को भी लाल लडी बतान भाए गया वेटा तिरी माँ का कद्दे विस्वास दर्ड नहीं होता पिटा नहीं बरहो और मैंने तुम को इतना जो है पार्खू बना जिया ये पेतान करने योग बना जिया कि तुम ने अपने लाल लडी को अप लाल लडी कह दी तो पुन्यात्माओं ये तत्वगान और ये सीडी जो आपको भरी जा रही है प्रमात्मा के दिये हुए ग्यान की ये जो परवचन चल रहे हैं और ये बुक बनाई जा रही हैं इनको जो पुन्यात्माद्धान से पढ़ और सुन लेगा ये आप लाल और लाल लडी की परख करने वाला बन जागा और आप ही पटक देगा वो लाल लडी को जिस साधना को वो कर रहा है वही छोड़ देगा सबसे बड़ी तूटी कमजोरी यही रही है कि हम सद्गरतों से परीचित नहीं थी एक समुदा विसेश ही इसका ठेकेदार बना रहा उन्होंने ये सब काम विगाड दिया उन्ही मैंसे कोई रिसी बन गया कोई मेरे सी नकली का आ गया और उन्होंने ये पूरे मान और समाज को बरबाद कर डाला और ये सब काल का जाल है ये बिरमाबी सुनो महिश उसी काल के संकेत से चलते हैं से आपने कहा सुना कि गीता जी के साथ में जाय के बारा से पंदरा में कहा है कि ये तरगुण में माया मेरी काल भगवान कहता है बड़ी दुस्तर है बड़ी खतरनाक है और चौद में जाय के तीसरे सलोक में कहा कि तीनो गुणों से उत्पन ये तीनो शतगुण तमगुण और रजगुण इन तीनो गुणों के दो ये प्रकृति से उत्पन तीनो गुण इस जीवातमा को बाम्द कर रखते हैं स्रीर में बानते यानि कर्मा अनुसार और कोई गदा बनाई से एक उता उनके संस्कार वस उनको वहां उड़ जाए रखते है तो परमात्मा कहते हैं कि नई ये काल अपने सिर से बला टाल रहा है केवल बिरमा विसनों महे सी इसका कारण नहीं है कौन कौन है गरमा विसनों महे स्वर माया और धरम राया कई है इन पात सो मिल पर पंस बनाया बानी हमरी लई है परमात्मा कहते हैं गरमा विसनों महे से केले दोशी नहीं है जब कि ये खुद भी कहता साथ में द्याय के बार में स्लोक में कि ये तीनों गुणों के दोवारा रजगुन गुर्मा, सद्गुन, विश्म, तंगुर, सिवजी से जो भी सतीती, उत्पती, सतीती और साहर हो रहा है, इसका मुख्य कारण मैं ही हूँ, लेकिन आगे चलके फिर कहता है कि इन तीनों गुण ही तुम्हें बांद कर सब प्रा प्रमात्मा कहते हैं नहीं, गर्मा विश्म महेश वरमाया और धर्मराया कईये, इन पंत्सों में पुर्पंस बणाया, बांई हमरी लहिए जान आत्मा कहते हैं कि हम दो तत्व ग्यान आपको सुना रहे हैं, इनको बहुत ही धान पूर्वक, यानि संकेतों को भी समझना शुरू कर देना, लेहा माने, बिल्कुल पुरंत ग्रहन कर लेना, उस बात को गहराई से सोचना, उसके उपर विचार करना, इन पांचों में जीव अठकाए हैं, युगन युगन हम आण छुटाए हैं, फरते एक युग में हम आते हैं, और इन पांचों में जीव को फसा रखा हैं, हम आ करके छुटवाते हैं, अमर करूं सतलोक फठाऊं, तातें बंदी छोड कहाऊं, इन पांचों में जीव अठकाए हैं, युगन युगन हम आण छुटाए हैं, बंदी छोड हमारा नामम, अजर अमर है अस्थिर ठामम, हमारा बंदी छोड नाम है, क्योंकि हम बंद से काल के बंधन से जीव को छु अटवाते हैं, और हमारा जो सत्थान सतलोक है वो अजर अमर है, सत्थिर बिलकुल सत्थाई सत्थान है, आविसल है, वो कभी नस्ट नहीं होता, पीर पेगंबर कुत्ब ओलिया सोरनर मुनिजन गयनी, एक्चा कोंतरा ना पाया, यमक बंदे परहनी, हुई हुई, कितनी प पीर पेगंबर और कुत्ब ओलिया सुर नर मुनिजन गयनी, ये जितने भी देवता है, रिशी जनवे हैं, और दो जन साधारन दो साधना की पत्पत्ती की छारकता है, इनको किसी को भी परमात्मा की प्राप्ती नहीं हुई, ये तो काल के डोरी से बंदे हुए हैं, ये काल के जालमें फसे हुए, अपने आत्माओं ये तत्वा गयन जब तक हमने आखों नहीं देखा था, वेदों को भी नहीं देखा था, गीता जी को भी नहीं देखा था, परमेस्वर की अवानी पढ़ते थे, तो हमें सरमाती थी किसने बतावां ये बात है, कि ये सुर् मावी शुनु महिस भी ये काल के जालम है कौन मानने गा मूरख बताओंगे हमारे को पिर जब ये खजाना परमात्मान ने दिखाया के वेदों में और गीतां में पुराणों में सारा कुछ तो वही लिखा जो मालिक ने पहले लिखा था उसके बाद नास के होंसले बुलंद हो गए के इब नस पकड़ी गई काल की अब इसकी नबस ठागी हमारे आप बता देंगे कौन कितने पानी में है उसके बाद ये डिनलोरा पीटना सुरू किया पीर पेगंबर कुटब ओलिया सुरनर मुनिजन क्यानी मुला माया मग मैं बैठी हनसा चुन-चुन खाई ये जोत सरूपी बैहान रंजन मही करता वाई अब आपने शिव पराण में पढ़ा के काल कहता है के तुम बगवान नहीं हो गर्मा विश्णों महिश्को धमका रहा है के तुम इस नहीं हो मैं ही स्वर हूँ यह परमात्मा कहते हैं ये जोत सरूपी बैहान रंजन के मैं करता वाई मैं बगवान हूँ मुला माया मग मैं बैठी हनसा चुन-चुन खाई जोत सरूपी कहै नरंजन मैं ही करता वाई एक न करता दो ना करता नो ठहराए भाई ये दसमा भी दोंदर में मिल जा सत्त कभीर दुहाई सैस अटासी दीप मुनिश वर बंधे मुला डोरी इत्यमजम का तलबा ना चली और उसके सोरी हम तो बंधी छोड़ कहाँ वाँ धरम राए है चकवे सत लोग की सकल सुनावाँ बानी हमरी अखवे चोदा भुवन गवन है मेरा जलसल में सर बंगी खाल लग खाल कमा खाल लग अवगत अजल बंगी अगर अलीर चक्कर है मेरा जित से हम चल आए पांचों पर परुवन ना मेरा हम बंद छुटावन जाए परमात्मा कह रहे हैं के हम सत लोग से आए हैं और इन पांचों बर्मा विश्नो माया बर्मा विश्नो महेस माया यानि दुर्गा और धर्मरा ये काल के उपर हमारा परवाना है हमारा जो है हुकम चलता है इन पांचों पर परवाना मेरा बंद छुटावन आए बंद छुटावन धाए अगर अलील तक कर है मेरा जित से हम चल आए जहां ओंकार निरंद नाही बर्मा विश्नो सिवनी जाही जाकरता नहीं अन्य भगवाना काया माया पिंडनी प्राना अमर करूं सत लोग पठाओं तातें बंदी छोड़ कहाओं बाई सिव बर्मा का राज इंदर गिड़ती कहाँ क्यार मुक्ती बैक उन्ठ समझ एता लहा संख युगन की जून उमर बढ़ धारिया जाजननी कुरबान सुका गजपाडिया अब क्या बताते हैं कि जो सत साधना नहीं कर रहे जो सत साधना नहीं कर रहे और जैसे रिशीजन के बारे में हम सुनते हैं इन्होंने ऐसे साधना की कोई एक लाख वरस जिया कोई दो लाख वरस अपना स्री रख लिया और हम आपने को सुबह बताया था कि गर्माजी की आयू एक हजार चत्र यूग का दिन एक हजार चत्र यूग की रात एक चत्र यूग में तरतारीस लाख बीस हजार वर्स ओहो हो और तीस दिन रात का महिना बारा महिने का वर्स और सो वरस की बर्मा की आईयो फिर भी मर्तू फिर साथ बर्मा की मर्तू के उपरां ते एक विशनू की मर्तू साथ विशनू के मर्तू के उपरां ते एक सिव की मर्तू और सत्तर हजार सिव मर जाएंगे तो बर्मलोक में जो काल बेटा है एक बर्मान में वो अपना स्री छोड़ देता है वो भी बरता है और ये सत्र हजार जब ये काल सदा सीव मर जाएंगे ये काल मर जाएंगे तब एक काल मरता है यानि एक बिरमंड का नास होता है ये एक उस परबर्म का एक यूग और फिर सो तो ऐसे ऐसे एक हजार यूग की परवर्म की रातरी इतना ही दिन तीस दिन रात का महिना और बारा महिने का एक वर्स और उस परवर्म की अक्सर प्रुस की सो वर्स की ऐसे आयू और फिर भी मर्चू यहां कहते एती उमरत बुलंद मरेगा अंतरे सत गुरू लगे ना कान न भेंटे वो संतरे कहते इतनी नम्भी भी उमर हो जागी तो भी मरती होगी क्यों कि सत गुरू लगे ना कान न भेंटे वो संतरे कि वो पूर्ण संततत वदसी संतना मिलने से तुम्हारी जलम मरतू का ये रोग नस्ट नहीं हुआ माया आद नरंद नभाई अपने जाए अपैखाई दर्मावी सुनो मैं हे सुर्चेला ओहंग सुहंग का है खेला शिकर सुन मैं दर्म अन्याई जिन सकती दायन मेल पठाई लाग गिरासे नत उट दूती ही माया आद तकत की कुती स्वालाख गड़ी नत भंडे हमसा उत पती पर ले डंडे शिकर सुन मैं एक बर्माण के अंतिम छोर पर ये काल बैठा है दुर्गा को इस बर्मंड में भेद रखा है शिकर सुन मैं धर्म अन्याई इस धर्म को इस काल को अन्याई कह रहे है परमात्मा और ये धर्म रायकारत न्याई धीस होता है और फिर भी ये न्याए धीस की पद्वी केवल नाम मातर है इसकी लेकिन कोरा अन्याए करता है तो यहां परमात्मा कहते हैं नरंजन धन तेरा दरबार जहां तिनक नहीं न्याए विजार तो यहां कहते हैं यहां धरम अन्याए भी लिखा है इसने न्याए धीस के साथ साथ कहता है तू अन्याए धीस है शिकर सुन मैं धर्म अन्याई जिन सक्ति या दुर्गा डायन मैल पठाई अब ये भी बिर्मा विश्णों महेश कीशी जीव को भी सचाई नहीं बताती इनको भर्मित रखती है काल के डर से शिकर सुन मैं धर्म अन्याई जिन सक्ति या दायन मैल पठाई लाख गरा से नित उट दूती ही माया आद तकद की कूती अब प्रमात्मा ने जोती नरदन को भी माया मही ले लिया के एक लाख सुबह उटतें खाती है सवा लाख उत्पन करता है यो ना लाइक है सवा लाख गरिये नित भंडे हनसा उत्पती पर ले डंडे लाख गरा से नित उट दूती माया आद तकद की कूती के एक लाख तो रोज खा जाता है सवा लाख ये भंडे गरता है शरीर फिर मनुस्यों के सवा लाख उत्पन करता है और इन जीवों को जनम और मरतू के दंड से पीडित किया हुआ दंडित किया हुआ हनसा उत्पती परले डैंडे ये तीन नूचे लाबट पारी सिर्जे पुरसा सिर्जी नारी खोका पुरमेजी उभलाए सोपन विस्त भैकुंट बनाए ये अरहट का कुवा लोई ही यागर बन जा है सब कोई अरहट का कुवा ये अरहट का कुवा देखिएगा ऐसा होता है पुरा देखो इसको यह नीचे जो आपने यह नजर आ रहा है यह कूप है कुवा नीचे जल है इसमें इस जल को निकालने के लिए शिचाई करने के लिए यह एक सिस्टम बना जाता था पुराने समय में यह पुली बनी है पुली के ओपर एक चैन लगी है चैन के ओपर यह बाल्टी बांध रखी है वेल्ड कर रखी है यह नीचे से भरके आती है और यहां ओपर आकर के खाली हो जाती है यहां खाली होकर के इधर जाती है यह देखिएगा यह नीचे जल है यह कुवा है और यह प तो यही नीचे से पानी भरकर आता है और यहां यह खाली होकर कि यहां से ऐसे खेत मत ला जाता है तो यहां नीचे से आया उपर खाली हुआ नीचे से भरी उपर खाली हुई नीचे से भरी उपर खाली हुई तो कहते हैं यह देखो यह महेश यह भी यही तरह वाल्टी बने हैं विशनो और बिर्मा यह यहां आए और यह खाली हुई उल्टे फिर जनमर्टू में साधान जीव की योने भी यह दारते हैं और फिर ऐसे कहते हैं यह अरहट का कुवा लोई जब तक हमें तत्व ग्यान नहीं मिलता पुर्ण प्रमातुमा सत्त वदर्शी संत नहीं मिलते तो हमारी जनमर्टू समाप्त नहीं हो सकती और जनमर्टू समाप्त नहीं होगी तो जनमर्टू के कारण हम नीचे आते हैं पुर्ण पाप इ या गल्बंढ़ा है सब कोई कीडि कुन्जर और अवतारा हर हट दूर बंदे कईवारा शेस महेस गने स्वरताही हर हट दूर बंदे सब आही ये सुकरादिक बर्मादिक देवा हर हट दूर बंदे सब खेवा ये को टिक करता फिरता दिख्या हर हट डोर कहूं सुन ले खा ये चतर बुजी भगवान कहा हूँ हर हट डोर बंधे सब आवे ये चतर बंधे सब आवे ये बीस दिनमर तू के रहे ठीके सक्कर मकाल के मैं ये भी बंधे आवे अन्त कोट अवतार हैं ये माया के गोबिंद ही करता हो के आवतार हैं ये फिर पड़े जगबंद फंद के ये बगवान बनका आवे हैं यहां पर आवतार भार के और फिर ये अपने करम इतने बिगाड़ के चले जाते हैं इनको फिर तुरह सी लाग सी ओनियों में डाल दिया जाता है पुनातमाओ ये कोई समें मिला आपको और आपका ये बहुती युगों युगों के पूर निकटे हुए हैं आपका इस बगटी कालम इजनम है मनुश का और और भी अच्छे किसमत आपकी इसलिए हैं कि आपको ये तत्वे ग्यान आपके कानों तक किसी भी तवारा किसी भी कारण से पहुंचा है और उससे भी अथी किसमत आपने इसको पहसान लिया है सुभी कारण कर लिया है आपकी क्योंकि रोगी को अपनी बिमारी के नष्ट या स्वस्थ होने का इतना ग्यान नहीं होता जितना की डॉक्टर को होता है आप कितने सलस्थ हो रहे हो और आप कितना समय पर इस परमात्मा के ऑपरेशन थियाटर में इस ऑस्पिटल में आ गए हो ये तो ये दास जान सकता है आपको मालूम नहीं और आप कितने पुनकरमी हो ये भी आपको नहीं पता परमात्मा केते हैं लखबर सूरा जूजही लखबर सामत दे और लखबर येती जहान में तब कोई सत्गुर सर ना दे आप योगों योगों ना जान कितने पुनकरमी प्राणी रहे हो और वही पुन्यात्मा आज सत्गुर की सरन में आएंगे और बाकी जो थोड़े पुनकरमी हैं उनको पुनकरमी बनाएंगे क्योंकि पिछले भी अब ये सकूल है इसमें पहले विदार्थी पढ़ रहे हैं वो भी पास होंगे जो नए परवेस पावंगे उनको भी पास ही करेंगे तो इस परकार जैसे राजा अम्रीस थे सत्युग में राजा थे और खुब बक्ती करते थे बहुत और ऐसे भी एक बहुत यच्छे एक राजा थे वो इतने पुन्यात्मा थे कि उसके रज्ज में और तो जगड़े कहां होते थे जो है फिर इंसक पसूगी कोई मास आहार नहीं करते थे इंसा नहीं करते थे फलो आहार करते थे तो ऐसे राजा अम्ब्रीस थे उसके बाद राजा जनक हुए उसके बाद नानक जी हुए राजा जनक थे जब वो कितने पुन्यात्मा थे और कितने सकती युक थे कि सुखडेव जैसे रिसी को महर रिसी को युनों ने इसस बनाया और जैसा उनको ग्यान प्राप था उसमें कि इस तीन लोग का विजान उन्ही को उत्तम था उसलिए वो कितने अच्छी आत्मा थी फिर भी पार नहीं हुए और फिर सुरी नानक जी के रूप में फिर जनम हुआ और किसमें जनम हुआ जब परमात्मा इस पर ठीपर आये हुए थी और वो कितनी पुन्यात्मा थी तब ही उस पर मात्मा ने उनको अपनी सरन में दिया तो ऐसे ही अन्य दो तो सट लाक सिस्वे वो भी बहुत पुन्यात्मा थी लेकिन वो कच्चा समय था उससे में वो पार नहीं हो सकती थी इसलिए परफुन एक लिलाकी जिससे उनकी पुन कमाई बन्वा का अपने से दूर कर दिया कि पार तो यह नहीं हो सकते क्योंकि यह मुझे भगवान नहीं मानते अर यह नकली संतिं को तो भी भरमिת कर देते हैं कि तुम्हारा गुरू यह नहीं जानता वो संस्कृत नहीं जानता कैसे सास्तरों को सकते हैं जो सास्तरों वईसा लिखा है तो हम उन नकलीयों की वात dus नहीं हम आप लाजिया करते हैं तो इसलिए भी पार होने योग नहीं थे जब तक हमें ये दर्ड विस्वास नहीं होगा कबीर भगवान है, सारज़सकत इमान है और दूसरा कोई ग्यान नहीं है यही समाधान है, यही मंत्र है इसी से पार होंगे तब ही हम इसके उपर निटबह होकर चलेंगे हम इस संसय होकर चलेंगे तभी प्रमातमा के पाँच पहुंच जाएगे जब हमारी दिसा पूरी नर्धारित हो जाएगी यह मारग है और कोई विचलित करें हम इसे दूर नहीं हो सकेंगे ये काल के दूस कितना है मरे पीछे पढ़ें और कितना इस हुट बोलें कि तुम गलब जा रहे हो हम उनसे वितलित नहीं होंगे तभी अपने घर पहुंचेंगे तो लखबर सूरा जूजही लखबर सावत दे और लख परियती जहान में जब कोई सत्गुर्शर ना ले तो पुन्यात्माओं आप इतने पुनकरमी प्राणी होके जनम जन्मांतर के भगती के ये दो परकार की कमाई होती है धन होता है एक तो दान और धरम और यग का किया हुआ जो दान होता है पुन्यात्य आपका धन होता है वंक्डी धन होता है उससे तो आप सेठ बन जाते हो और अच्छी विस्था आपके घर की होती है जिसने जैसा दान किया हुआ होता पूर जनमा में धरम की होती है कार भी हैं कोठिया भी हैं उनके पास और दूसरे वो हैं बिलकुल मजदूर हैं गरीब हैं या मीडियम साइज की हैं वो भी इस सरन को गरहन किया इनोंने परमात्माई की सरन मिली है तो आपका और उन सेटों का बगती का धन तो बराबर है जो नाम की कमाई का जो धन है बगती का वो तो बराबर है लेकिन पुन्ड नहीं कर पाएं, पहले जनमों में हम, तो अब हम उस पुन्ड कमाईभले हमारे पास धन नहीं है, यह जो संसारिक धन जिसको हम कहते हैं, जो दान से ब्राफ्त होता है, दान कम करने से, लेकिन हमारे पास वो बघ्टी का धन बराबर है, इसलिए परमात्मा कहते हैं राम रटत दारी दर भला तुटी घर की छान वो सुन्दर मेल किसकाम के जा बगती नहीं भगवा तो आप दोनों की जो वो सेथ हैं जो पैसे वाले हैं कारों वाले हैं और एक मजदूर है रिक्षा चलाता है मजदूरी करता है उन दोनों को शरन प्राप्त हुई है तो आपके जो भगती वाले जो पुन हैं वो बराबर हैं वो कमाई दोनों की समान है आप इतने पुन कमाई युक्त है अब उनको जो जिनके पास अज़ धन हैर ये मारग मिल गया उनकी यह समस्यात हल है कि उनने रोजी रोटी के लिए बटकना ना पड़ता उनकी अगर वो सच्चे धंग से समझ जाएं तो उन्होंने केवल परमात्मा ही भजन का पूरा से मिल सकता है लेकिन इस तत्वग्यान से प्रीचित होने से वो धन वाले और गणे दुखी ओने लग जाते हैं और ज़्यादा को वालिक जितना ये दान करेंगे उतना धर्म फलेगा वो दान परमात्मा दान का परतीफल धन गणा देगा उस दान से भी वो फिर ज़्यादा विचलित होने लग जाते हैं तत्वग्यान को आधार ना बना करके और एक मजदूर है उसके पास पैसा नहीं है उसके बाद धन नहीं है वो भी विचलित है वो किवल धन धन मांगने आन लग जाता है तो इस तत्वग्यान को समंझ कर धनवान ने गणे दन की जरूत नहीं और वो देगा जो उसके भाग में वो मिले ये मिलेगा लेकिन उसको सद्वियोग करे उसको घणा जादा आगे बढ़ाने की जिश्टा ना करके उसको सीमित करे तो इस तामे टे पदमर पदे समाना चलहन सा उस लोग पठाओं जो आद अमर अस्थाना तो यहां हमने अपनी इच्छाओं को कम करना है तो जो धन है जो पिछले जनमा दान किये हुए उनको पुरा धन मिला हुआ है और वो भी सर्णक्रेन किये हुँ है तो पुन्यात्मा और वो मजदूर भी पुन्यात्मा सिमिलर उनका एक जैसा सतर है बगती का लेकिन दान मांतर रहा तो अब परमात्मा यह बताना चाहते हैं कि कबीर परमेश्वर गिलको एक ऐसी सथी ठीम रहे एक जौफडी में और कपड़ा बुन्या करते थे और कबीर परमात्मा से निर्धन दारीदर कोई भी कासी में नहीं था उन्होंने इसलिए यह लीला की थी कि कोई यह ना सोचा है कि जिन के पास गणादनहर गणादरमकरन के लिए पैसा है कि लोगों ही पार होंगे हम गरीब नहीं हो सकते परमात्मा कहते हैं दोनों ही पार होगे एक के पास बीस लाख रुपे की इनकम है मेहने में और वो मेहने में एक लाख दान करे है और मेहने में साल में दस लाख या बारा लाख कर दिया उसको कई करोड का इंकम है वो भी दान है और एक गरीब आदमी है मजदूरी करता है और वो भी साल में दो तिन पाठ करा देता है वो दोनों का धर्म जो लिर्दन है उसकी हमत देख तो वो दान उससे कई गुना ज़्यादा लाब दाएक है आगे चलके इसी रेसों से प्रमात्मा उनको लाब देता है तो कहने का भाव ये है कि अब हमने पार होना है और इस विचार से को भी अधार बनाना है जैसे मान लीजिए इस जनम में ना पार हो सके अब तो यह हजारों वरस चलेगा यह मार गए और आपका फिर जनम हुआ आपको यह ट्यार मिलेगी मलाई बनी बनाई और उसमें आपने जो धरम पुनक रखे है यह आपको मिलेगा तो आपकी रोजी रोटी का समाधान त्यार पाओगा फिर केवल भगती भगती करनी सेस रह जाओगी तो इसलिए हमने अपने किसी भी पॉइंट को लूज नीरे ने देना पार बसावा जितली समर्चता हो हिमत सी करकर दान भी करे और भगती भी करे इस परकार हम परमात्मा प्राप्त करेंगे और फिर सदा के लिए जनम मर्तु के रोग से छुटकारा पाएंगे बोलो सत्वर्देव की